Hi guys, welcome back to fact tech 14। Subscribe कर दीजिए हमारे चैनल को और जो बेल आइकन है उसे दबाइए ताकि जितने भी fact tech 14 के नोटिफिकेशन या अपडेट्स हैं वो आपको मिल सके। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे आप किस तरह से HP 682 colour cartridge और 682 ब्लैक Cartridge को रिफिल करोगे। अब ये जो दो मॉडल कैट्रिजेस आप देख रहे हो, यानी कि 682 कैट्रिजेस, ये यूजुअली आपका HP Ink Advantage Printers में यूज़ होता है, जैसे HP 2335, 2336, 2338, यानी कि 2330 सीरीज printer में इस तरह के कैट्रिजेस यूज़ होते हैं। तो आज के वीडियो में मैं जो प्रोसेस आपको बताने वाला हूँ इन कैट्रिजेस को रिफिल करने का, आप उसी प्रोसेस को फॉलो करके कोई भी HP printer जिसमें 682 कैट्रिजेस यूज़ होता है उसे रिफिल कर सकते हो। लेकिन उससे पहले refilling का प्रोसेस शुरू करने से पहले हम इन कैट्रिजेस को printer में इंसर्ट करेंगे और एक ब्लैक प्रिंट और एक कलर प्रिंट हम देंगे ताकि ये कंफर्म हो जाए हम कि ये कैट्रिजेस खत्म हो चुके हैं। उसके बाद ही हम इन कैट्रिजेस को रिफिल करेंगे। तो चलिए कैट्रिजेस को हम इंसर्ट कर लेते हैं printer में। तो लेफ्ट साइड में आपका कलर Cartridge और राइट साइड में आपका ब्लैक Cartridge। तो ये हो गया। जो printer में यूज कर रहा हूं वो है HP DeskJet Ink Advantage 2335 all in one printer। तो चलिए अब हम कुछ प्रिंट करते हैं। तो स्कैनर को भी हम ऑन कर लेते हैं। उसके बाद मेरे पास एक ए फोर साइज पेपर है, इसे हम इनपुट ट्रे में डाल लेते हैं और आउटपुट ट्रे को खोलते हैं। ये वाला मेरे पास एक नॉर्मल सा नोटबुक है, इसे हम स्कैन करके प्रिंट करते हैं और देखते हैं कुछ प्रिंट होता है या नहीं। तो मैं थोड़ा सा पीछे कर लेता हूं ताकि आपको अच्छे से आउटपुट दिखा पाऊँ। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक कलर प्रिंट देते हैं और देखते हैं कुछ आउटपुट निकलता है क्या। तो हमने कलर प्रिंट पहले क्लिक किया था, तो जैसा आप देख सकते हो नीचे से कंप्लीटली ब्लैंक पेपर निकल रहा है। इसका मतलब यह है कि जो कलर Cartridge है 682 कलर Cartridge वो खत्म हो चुका है। अब हम ब्लैक प्रिंट एक करेंगे, तो जैसा आप देख सकते हो पूरी तरह से ब्लैंक प्रिंट हो रहा है।
तो कुछ भी नहीं निकला, इसका मतलब ये है कलर ख़त्म। अभी मैं वापस यही पेपर को यूज़ करता हूँ, ज़्यादा पेपर वेस्ट नहीं करते हैं। अब हम एक ब्लैक प्रिंट भी देते हैं और देख लेते हैं क्या ब्लैक कलर थोड़ा कुछ है या ब्लैक भी ख़त्म हो चुका है। तो जैसा आप देख सकते हो ब्लैक पेज भी हमारा, यानी कि जो ब्लैक प्रिंट है वो भी कम्प्लीटली ब्लैंक निकल रहा है। इसका मतलब ये है कि जो ब्लैक Cartridge है वो भी ख़त्म हो चुका है। तो जैसा आप देख सकते हो, तो चलिए अब हम कैट्रिजेस को बाहर निकाल देते हैं, लेकिन उससे पहले मैं printer को बंद कर देता हूँ। तो चलिए अब हम इन दोनों कैट्रिजेस को रिफिल करते हैं। तो refilling शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आपको ये बता दूं आपको refilling के लिए कौन-कौन सी चीज़ें चाहिए। सबसे पहला है आपका इंक। तो मैं जो इंक यूज़ कर रहा हूं वो है HP GT ink. तो ये HP GT 51 या फिर आप HP GT 53 XL black use कर सकते हो, HP GT 52 yellow, HP GT 52 cyan और HP GT 52 magenta. तो मैं ये GT inks use कर रहा हूँ रिफिल करने के लिए। अब एक चीज़ आपको बता दूं, क्योंकि ये ओरिजिनल इंक है इसलिए इसका दाम थोड़ा सा ज़्यादा रहता है, यानी कि ये इंक्स थोड़े से कॉस्टली रहते हैं। इसलिए अगर आपका बजट परमिट नहीं करता है तो आप कोई भी दूसरा अच्छा सा सस्ता वाला सब्सटीट्यूट इंक भी यूज़ कर सकते हो। तो सबसे पहला है आपका इंक बोतल, उसके बाद आता है आपके syringe. तो मेरे पास चार syringe है, आप इस तरह के syringe कोई भी नॉर्मल मेडिकल स्टोर से आप खरीद सकते हो। उसके बाद आपको चाहिए एक सक्शन टूल। सक्शन टूल आपका कुछ इस तरह का रहता है, एक एल शेप आपको प्रोडक्ट मिलेगा और उसमें दो रबराइज्ड मटेरियल मिलेंगे। अब ये कैसे यूज़ करेंगे वो मैं आपको वीडियो के दौरान बता दूंगा। उसके बाद एंड में आपको एक इस तरह का syringe चाहिए, यानी कि थोड़ा सा मोटा syringe 10 ml का। ये जो syringe आप देख रहे हो पतले पतले, ये 2.5 ml वाले कैपेसिटी वाले हैं और ये जो syringe आप देख रहे हो ये 10 ml वाला syringe है। तो इतनी चीज़ें आपको चाहिए एक Cartridge को रिफिल करने के लिए। तो चलिए सबसे पहले हम ब्लैक Cartridge को रिफिल करते हैं।
तो चलिए HP 682 black cartridge को हम रिफिल करते हैं, लेकिन उससे पहले आपको एक चीज़ बता दूं, जब भी आप रिफिल कर रहे हो ये वाले पोर्शन को आप बिल्कुल टच मत कीजिएगा। ये जो कॉपर प्रोसेसर का पार्ट आप देख रहे हो, अगर इसमें स्क्रैचेस आ जाते हैं या फिर ये डैमेज हो जाता है तो आपका Cartridge और printer में रिकॉग्नाइज नहीं होगा, तो refilling का कोई फ़ायदा नहीं है। तो अब आप क्या कीजिए, ये जो ऊपर वाला स्टिकर आप देख रहे हो इसे आपको पहले सबसे पहले हटाना है, ठीक है। तो आराम से ही कीजिए, कोई हड़बड़ी करने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए अब हम इसे निकालते हैं, क्योंकि मेरे नाखून नहीं है इसकी वजह से थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है। तो जैसा आप देख सकते हो ये लगभग अभी निकल रहा है। तो जैसा आप देख सकते हो ये निकल गया। तो ये है हमारा ब्लैक Cartridge. तो अगर आप यहाँ पर देखो तो यहाँ पर आपको पांच होल्स दिखाई देंगे, ऊपर वाला दो होल और बीच वाले होल के नीचे ही आपका स्पंज रहता है जिसमें आपका इंक स्टोर होता है। नीचे वाले जो दो होल्स है वो आपका एयर पैसेज के लिए दिया गया है, इसे आप बंद भी कर सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आपको रिफिल क्या करना है, ये जो बीच वाला पोर्शन आप देख रहे हो, आप देख सकते हो अंदर आपको एक ब्लैक डॉट दिखाई दे रहा होगा, वो एक्चुअली ब्लैक इंक है। वहीं पर आपको अपने Syringe को डालकर इंक भरना है। तो चलिए अब हम वही करते हैं। तो मेरे पास ब्लैक इंक है तो मैं ब्लैक इंक को निकाल देता हूं। तो मेरे पास Syringe है, तो हम क्या करेंगे, Syringe को अंदर डालते हैं और कंप्लीटली ड्रॉ कर लेते हैं इंक। तो जैसा आप देख सकते हो हमने ब्लैक इंक ड्रॉ कर लिया। तो अब मैं ब्लैक इंक को साइड में रख लेता हूँ। अब आप क्या कीजिए, रिफिल करने से पहले कोई भी इस तरह का एक छोटा सा कपड़ा लीजिए या फिर पेपर लीजिए, उसके ऊपर आप अपने ब्लैक Cartridge को इस तरह से रखिए, क्योंकि जब आप रिफिल कर रहे हो तो चांसेस रहेगा कि नीचे से आपका लीकेज हो जाए, इसीलिए इस तरह से आप पकड़ कर कर सकते हो। मैं क्या करता हूँ, एक बार फिर से फोल्ड कर लेता हूँ ताकि अच्छे से पकड़ पाऊँ। तो जैसा आप देख सकते हो ये हो गया। अब हम क्या करेंगे, जो ब्लैक इंक है उसे हम अभी अंदर डालते हैं। तो आप क्या कीजिएगा, इसे इस तरह से बीच वाले होल में अच्छे से अंदर डालिए। इसे कंप्लीटली अंदर तक नहीं डालना है क्योंकि सबसे नीचे एक मेम्ब्रेन रहता है, अगर वो फट जाएगा तो आपका इंक और होल्ड नहीं हो पाएगा, इसलिए आप इस तरह से 70 टू 80% ही नीडल को अंदर इंजेक्ट कीजिए और फिर स्ट्रेट रख के उसे रिफिल करना शुरू कर लीजिए। तो अब हम क्या करते हैं, पुश करते हैं। Two two one point five M L से लेकर टू एम एल इंक तक ही आप भरिए, उससे ज़्यादा भरने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उससे ज़्यादा अगर आप भरते भी हो तो भी आपका स्पंज उतना इंक होल्ड नहीं कर पाएगा और लीकेज होगा। तो जैसा आप देख सकते हो तो लगभग इंक हमारा निकल रहा है, इसका मतलब यह है कि ये अभी फुल हो गया। तो बाकी का जितना इंक बचा हुआ है उसे हम रख देते हैं। वैसे बचा तो कुछ नहीं है, लेकिन फिर भी जब आप देखोगे कि ये ओवरफ्लो हो रहा है तब आप बंद कर दीजिए। अब आपको क्या करना है, ये refilling हो चुका है, अब आपको इसे 10 या 15 मिनट्स के लिए ऐसे ही रखना है स्ट्रेट, ताकि जो इंक हमने भरा है वो अच्छे से आपका कैट्रिजेस के अंदर, आ, मतलब जो स्पंज है उसके अंदर मिक्स हो जाए और स्पंज उसे अच्छी तरह से होल्ड कर ले, और जो भी एक्सेस इंक रहेगा वो ऑटोमेटिकली आपका लीकेज हो जाएगा। तो ये ब्लैक इंक हो गया। अब आप क्या कीजिएगा, ये जो होल्स आप देख रहे हो इसे अभी बंद मत कीजिए। फिफ्टीन, 10 या 15 मिनट्स के बाद आपने जो स्टिकर निकाला है उसे आप वापस यहाँ पर लगा सकते हो, या फिर अगर ये स्टिकर फट चुका है तो आप कोई भी सेलो टेप या डक्ट टेप जो ब्लैक कलर का रहता है उसे आप इसके ऊपर लगाकर इन सभी होल्स को बंद कर सकते हो। तो चलिए अब हम कलर कैट्रिजेस को रिफिल करते हैं। तो सिमिलरली अभी हम जो कलर Cartridge है 682 उसे हम रिफिल करते हैं। इसे जैसे मैंने स्टार्टिंग में कहा था ये कॉपर प्रोसेसर वाला पार्ट है, इसे बिल्कुल भी टच मत कीजिएगा, अगर इसे कुछ हो जाता है तो आपका Cartridge और printer में रिकॉग्नाइज नहीं होगा। इसका भी स्टिकर आप इस तरह से निकाल दीजिए, मैं कोशिश करता हूँ नीचे से निकाल पाऊँ इसे। तो जैसा आप देख सकते हो ये निकल चुका है। तो अभी आप अगर आप देखो तो यहाँ पर आपको वही 5 होल मिलेंगे जैसे ब्लैक Cartridge में था, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंट लोकेशन में रहेगा। अब आपको सबसे पहले सीक्वेंस चेक करना है, कौन से होल में आपको कौन सा इंक भरना है। तो आप थोड़ा सा लाइट में लाइए अपने कैट्रिजेस को, तो आप देख सकते हो लेफ्ट साइड में आपको येलो भरना है। ऊपर में अगर आप देखो ध्यान से तो आपको हल्का पिंक कलर या फिर रेड कलर दिखाई देगा, तो इसका मतलब ऊपर में आपको मजेंटा भरना है। और राइट साइड अगर आप देखो तो यहाँ पर आपको एक छोटा सा डॉट अंदर आपको दिखाई देगा ब्लू कलर का, यानी यहाँ पर आपको सियान कलर भरना है। तो येलो, सिया, सॉरी मजेंटा और सियान, ये कलर कॉम्बिनेशन में आपको 682 कैट्रिजेस में भरना होगा। मैं क्या करता हूँ, थोड़ा सा इसे पोंछ लेता हूँ, शायद इंक थोड़ा सा लगा हुआ है जब कंपनी मैन्युफैक्चर किया होगा। हाँ, तो चलिए अब सबसे पहले हम क्या करते हैं, येलो कलर को भरते हैं। तो मैं जो इंक्स यूज़ कर रहा हूँ वो है G T fifty two yellow, G T fifty two cyan और G T fifty two magenta. आप कोई भी दूसरा सब्सटीट्यूट इंक भी यूज़ कर सकते हो जिसका दाम थोड़ा सा कम हो। तो सबसे पहले हम येलो Syringe को लेते हैं, मैंने पहले से इंक भर लिया है। अब आप क्या कीजिए, जो नीचे वाले जो दो होल्स आप देख रहे हो इसमें आपको भरने की कोई ज़रूरत नहीं है, जो ऊपर वाले तीन होल्स है बस उसमें ही आपको कलर्स भरना है। तो चलिए अब हम पहले येलो कलर को डालते हैं। पूरा अंदर तक डालने की ज़रूरत नहीं है, लगभग 70% आप इसे डालकर इतने में रख लीजिए और फिर पुश कीजिए इंक्स को। एक और चीज़, नीचे आप इस तरह से यहाँ पर रख लीजिए ताकि अगर लीकेज हो तो आपके हाथों में ना लगे। तो अब आप इसे पुश कीजिए। तो जैसा आप देख सकते हो ये भर चुका है और उसे भरने की ज़रूरत नहीं है, यानी लगभग हमने दो एम एल इंक इसमें भरा। उसके बाद मजेंटा कलर हम भरते हैं, तो मजेंटा कलर ऊपर है, इसीलिए आप ऊपर वाले स्पंज में इसे डालिए और सेवेंटी परसेंट तक इंजेक्ट कीजिए और फिर इसे पुश कीजिए। जैसे ही ओवरफ्लो हो जाए आप इंक रिफिल करना बंद कर लीजिए। अगर ओवरफ्लो नहीं होता है तो maximum two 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 point five M L आप भर सकते हो। तो जैसा आप देख सकते हो ये लगभग ओवरफ्लो हो चुका है, तो अभी इसे हम बंद कर लेते हैं। सिमिलरली जो सियान कलर है उसे भी हम लेते हैं और यहाँ पर इस वाले होल्स में डालते हैं। पूरा अंदर तक डालने की ज़रूरत नहीं है, सेवेंटी परसेंट डालिए और फिर इस तरह से रिफिल कीजिए। तो जैसा आप देख सकते हो तीनों इंक्स हमने भर लिया। अब इसे भी आप क्या कीजिएगा, कुछ समय के लिए इस तरह से टेन या फिफ्टीन मिनट्स के लिए रख लीजिए ताकि जो इंक हमने भरा है वो अच्छी तरीके से कैटरीजेस के अंदर स्पंज में मिक्स हो जाए और अगर कुछ एक्सेस इंक हो तो वो आपका लीक हो जाए। तो इस तरह से आप कलर कैटरीजेस को रिफिल कर सकते हो। तो जैसा आप देख सकते हो लगभग टेन टू फिफ्टीन मिनट्स हो चुका है, मैंने इसे ऐसे ही आइडल रखा था। तो अगर हम इसे ऊपर करें तो देख सकते हो थोड़ा बहुत लीकेज हुआ था, फिर भी हम कोशिश करते हैं थोड़ा कुछ अगर कुछ एक्स्ट्रा लीकेज है तो उसे इस तरह से करके बंद कर दें। तो जैसा आप देख सकते हो लगभग बंद होने लगा है। सिमिलरली जो ब्लैक Cartridge है उसे भी हम इस तरह से करते हैं। तो ब्लैक में ज़्यादा लीकेज नहीं है, कलर में थोड़ा सा लीकेज है। तो जैसा आप देख सकते हो ये हो गया। अब आप क्या कीजिएगा, ये जो ऊपर वाले जो होल्स हैं, जो सभी होल्स, उनको आपको बंद करना है। तो जो स्टिकर आपने निकाला था उसे ही आप यूज़ करके इन होल्स को बंद कर लीजिए। अगर स्टिकर फट गया है तो आप क्या कीजिएगा, कोई भी सेलो टेप, डक्ट टेप या फिर इलेक्ट्रिकल टेप आप इसके ऊपर लगा सकते हो। तो सबसे पहले हम इसे लगा देते हैं। तो जैसा आप देख सकते हो ब्लैक का स्टिकर लग चुका है और जो कलर का स्टिकर है उसे भी हम वापस लगा देते हैं। लेकिन उससे पहले मैं क्या करता हूँ, थोड़ा सा ये जो होल्स है उसे पोंछ लेता हूँ। तो ये हो गया। तो जो कलर है उसे भी हम लगा देते हैं।
तो ये दोनों स्टिकर हमारे लग चुके हैं। अब हम सक्शन टूल का यूज़ करेंगे। तो ये है सक्शन टूल, जैसा आप देख सकते हो। इसे हम दो कारणों से यूज़ करते हैं, यानी कि दो रीज़न से इसे यूज़ करने का। सबसे पहला, जब भी आप कोई कैट्रिजेस को रिफिल करते हो तो जब आप प्रिंट करोगे तो क्या होता है, यूजुअली जो पेजेस है वो सही आता है, लेकिन कुछ कुछ केसेस में क्या होता है, कलर मिसमैच रहता है या फिर आपके इमेजेस ब्लर आते हैं, तो वो ना हो इसीलिए हम सक्शन टूल को यूज़ करते हैं। दूसरी चीज़, जब भी आप Syringe के थ्रू रिफिल करते हो तो चांसेस रहता है कि Syringe में आपका एयर रह जाए और वो एयर भी आपका इंक के साथ कैट्रिजेस में चला जाए, तो उससे क्या होगा, आपका रेसिडुअल एयर और रेसिडुअल इंक जमा हो जाएगा। तो उससे क्या है, आपका हॉरिजॉन्टल लाइंस या वर्टिकल लाइंस आएगा जब आप कुछ भी चीज़ प्रिंट कर रहे हो, तो वो चीज़ें ना हो इसीलिए हम सक्शन टूल का यूज़ करते हैं। अब सक्शन टूल कैसे यूज़ करते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ, लेकिन उससे पहले मैं आपको थोड़ा सा नीचे दिखा दूँ। अगर आप कलर Cartridge को देखो तो यहाँ पर जो आउटपुट रहता है वो थोड़ा सा छोटा और मोटा है, और यहाँ पर अगर आप ब्लैक Cartridge को देखो लेफ्ट साइड में तो इसका जो आउटपुट है वो थोड़ा सा लंबा और पतला है। तो उसी हिसाब से यहाँ पर आपको रबराइज्ड मटेरियल्स दिया गया है। तो एक आप देख सकते हो थोड़ा सा छोटा और मोटा, ये वाला कलर Cartridge के लिए, सिमिलरली ये लंबा और पतला ये वाला आपका ब्लैक Cartridge के लिए दिया जाता है। अब आप इसे कैसे करोगे, तो आप सबसे पहले ब्लैक वाला लीजिए, ये सक्शन टूल है एल शेप, तो छोटा वाला जो पोर्शन है उसके नीचे आपको एक होल दिख जाएगा, तो उसे आपको यहाँ पर इस तरह से सेट करना है। तो ये आपका हो गया, जैसा आप देख सकते हो ये हो चुका है। अब आप क्या कीजिए, जो Cartridge है उसे आप लीजिए और इस तरह से इसे आप यहाँ पर रख कर अच्छे से प्रेस कीजिए। तो जैसा आप देख सकते हो ये कंप्लीटली टाइट से फिट हो गया। अगर आप नीचे देखो तो यहाँ पर आपको जो आउटपुट है वो दिख जाएगा। अब आप क्या कीजिएगा, जैसे मैंने स्टार्टिंग में कहा था, आपको इस तरह का एक Syringe खरीदना है टेन एम एल वाला। आप इसे इस तरह यहाँ पर इंजेक्ट करने से पहले एक बार एयर ब्लो कर लीजिए ताकि कोई हवा ना रहे। अब इसे इस तरह से अच्छे से अंदर तक प्रेस कर लीजिए। अब आपको करना क्या है, इसे बस खींचना है। तो अगर कुछ एक्सेस इंक या फिर कुछ एयर रह गया होगा कैट्रिजेस में तो वो भी आपका निकल जाएगा। तो अब हम क्या करते हैं, इसे इस तरह से पकड़कर टाइट से रखिए और खींचिए। तो जैसा आप देख सकते हो थोड़ा इंक हमारा निकल रहा है। तो ये जो इंक आप देख रहे हो ये एक्सेस इंक है। इतना इंक अभी तक अंदर ऐसे ही बस था, स्पंज में अच्छी तरीके से मिक्स नहीं हुआ था। तो ये एयर जो है वो निकल गया और जो इंक है, जो एक्सेस इंक है वो भी निकल गया। इसका मतलब यह है कि जो ब्लैक Cartridge है वो हमारा अभी कंप्लीटली रेडी हो चुका है प्रिंट के लिए। तो अब हम ब्लैक Cartridge को इस तरह से निकाल देते हैं और मैं इसे यहाँ पर रख लेता हूँ। सिमिलरली अब इसे आप निकाल दीजिए। अब ये वाला यूज़ कीजिए कलर Cartridge के लिए। तो कलर Cartridge में आप इसे यहाँ पर रख लीजिए। सिमिलरली कलर Cartridge को लीजिए और इसे यहाँ पर रखिए और अच्छे से प्रेस कर लीजिए। तो देखिए ये हो गया। अब आप क्या कीजिएगा, यहाँ पर जो इंक है इसे मैं यहाँ निकाल देता हूँ। आप अगर ज़्यादा इंक बचा हुआ है तो वापस अपने बोतल में डाल दीजिए, वेस्ट मत कीजिए इंक। यहाँ कुछ नहीं था इसलिए मैंने यहाँ पर डाल दिया। तो अब हम क्या करते हैं, वापस से इसे इस तरह से अंदर डालते हैं और अब इसे भी हम खींचते हैं और देखते हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखो तो थोड़ा सा ज़्यादा एक्सेस इंक अंदर था, तो जैसा आप देख सकते हो ये निकल गया। अब कलर में जो इंक आप बाहर निकालते हो उसे आप वापस बोतल में डाल नहीं सकते क्योंकि तीनों कलर आपका मिक्स होकर निकला हुआ है। तो जैसा आप देख सकते हो ये निकल गया। और अगर आप ध्यान से देखो तो यहाँ पर आपको एयर बबल्स भी दिखाई देंगे। तो ये एक्सेस एयर या फिर जो रेसिडुअल एयर है वो अंदर रह गया था, तो वो भी आपका निकल गया। तो अब इसे आप इस तरह से निकाल दीजिए। तो अभी जो कलर Cartridge है वो भी आपका कंप्लीटली रेडी हो गया प्रिंट के लिए। तो चलिए अब हम इन दोनों कैट्रिजेस को printer में डालते हैं, लेकिन उससे पहले और फाइव मिनट्स इसे ऐसे ही रख लीजिए, फिर से इंक जो है वो सेटल डाउन होने दीजिए, उसके बाद आपके printer में इसे इंसर्ट कीजिए। तो चलिए अब हम इसे printer में डालते हैं। तो चलिए अब हम जो कैट्रिजेस है उसे printer में इंसर्ट करते हैं। सबसे पहले मैं printer को ऑन कर लेता हूँ। तो जैसा आप देख सकते हो printer ऑन हो चुका है और यहाँ पर जो कलर और ब्लैक लाइट है वो अभी ग्लो कर रही है। इसलिए ग्लो कर रहे हैं क्योंकि कैट्रिजेस अभी बाहर है। तो अभी हम दोनों कैट्रिजेस को अंदर डालते हैं। तो इसे बीच में आने दीजिए। तो लेफ्ट साइड में हम कलर Cartridge को इंसर्ट करेंगे और राइट साइड में हम ब्लैक Cartridge को इंसर्ट करेंगे और इसे बंद कर देते हैं और थोड़ा सा वेट करते हैं, देखते हैं ये लाइट्स ब्लिंक होना हमारा बंद हो रहा है या नहीं। तो जैसा आप देख सकते हो ये बंद हो गया। इसका मतलब यह है कि हमने जो refilling किया है वो सही से हुआ है और जो कॉपर प्रोसेसर का पार्ट है वो डैमेज नहीं हुआ है, इसीलिए कैट्रिजेस printer में रिकॉग्नाइज हो गया। कुछ कुछ केसेस में क्या होगा, यहाँ पर लाइट्स आपका ब्लिंक करेगा जब आप इंसर्ट करते हो। उसका मतलब यह है कि ये शो कर रहा है कि कैट्रिजेस में इंक लेवल कम है, लेकिन उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपका प्रिंट होगा। अगर आपको इंक लेवल को ऊपर करना है सॉफ्टवेयर में तो आप एक बार printer को रीसेट कर लीजिएगा। अगर ये लाइट्स कंटिन्यूसली मतलब ग्लो होकर रह जाता है तो उसका मतलब यह है कि आपके कैट्रिजेस रिकॉग्नाइज नहीं हो रहे हैं printer में। तो ये तीनों चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। तो चलिए अब हम कुछ प्रिंट्स करते हैं और देखते हैं कि हमने जो रिफिल किया है वो कैसा आता है। तो चलिए अब हम कुछ प्रिंट्स करते हैं और ये देख लेते हैं कि जो refilling हमने किया है वो सही से हुआ है या नहीं, और दूसरी चीज़ जो प्रिंट आउट हम निकालेंगे उसकी क्वालिटी कैसी रहती है। तो यहाँ पर जैसा आप देख सकते हो मेरे पास कुछ ए फोर साइज पेपर्स हैं, इसे मैं इनपुट ट्रे में लोड कर लेता हूँ।
फिर printer को हम ऑन कर लेते हैं। तो जैसा आप देख सकते हो printer ऑन हो चुका है। आउटपुट ट्रे को भी हम निकाल देते हैं। मैं थोड़ा सा पीछे कर लेता हूँ ताकि आपको आउटपुट अच्छे से दिखा पाऊँ। मेरे पास कुछ नोटबुक है गाइस, तो जैसा आप देख सकते हो इन्हीं को हम प्रिंट करेंगे क्योंकि इसमें कलर बहुत ज़्यादा दिया गया है और कलर वेरिएशन भी अच्छा है, तो हमको पता चल जाएगा refilling सही से हुआ है या नहीं। तो सबसे पहले इसे हम प्रिंट करते हैं, यानी कि स्कैन करके प्रिंट करते हैं। तो जैसा आप देख सकते हो, तो सबसे पहले एक कलर प्रिंट हम देते हैं। तो printer शुरू हो चुका है और प्रिंट आउट हमारा निकल रहा है। अभी तक तो सब कुछ सही चल रहा है, देखते हैं आउटपुट कैसा निकलता है। तो जैसा आप देख सकते हो आउटपुट भी काफ़ी अच्छा निकला हुआ है। इसका मतलब यह है कि हमने जो refilling किया है वो बिल्कुल सही तरीके से हुआ है। अब एक ब्लैक प्रिंट भी हम निकालेंगे ताकि ब्लैक एंड वाइट जो refilling हुआ है वो भी हम जान सके कि सही से हुआ है या नहीं। तो चलिए अब हम एक ब्लैक प्रिंट भी क्लिक करते हैं और देखते हैं। तो जैसा आप देख सकते हो बिल्कुल सही तरीके से निकल रहा है। तो चलिए दूसरा नोटबुक जो है उसे भी हम प्रिंट कर लेते हैं। तो एक कलर प्रिंट करते हैं। तो जैसा आप देख सकते हो आउटपुट तो बिल्कुल सही से निकल रहा है। और यहाँ पर येलो कलर मैंने इसलिए डाला क्योंकि मैं देखना चाहता था जो डिफरेंट वेरिएशन है कलर का वो सही से होता है या नहीं। तो जैसा आप देख सकते हो बिल्कुल अच्छी तरीके से प्रिंट हमारा निकल रहा है। सिमिलरली इसका भी एक ब्लैक एंड वाइट हम प्रिंट करेंगे और फिर दोनों ही पेपर्स को कंपेयर करेंगे हमारे नोटबुक के साथ। तो एक ब्लैक प्रिंट भी हम क्लिक कर लेते हैं। तो चलिए अभी देख लेते हैं। तो ये वाला ये वाला नोटबुक है, ये वाला ये वाला, और जो प्रिंट आउट हमारा निकला हुआ है उसे भी मैं यहाँ पर रख लेता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखा पाऊँ।
तो सबसे पहले इसे हम देख लेते हैं। तो जैसा आप देख सकते हो जो कलर्स है वो काफ़ी अच्छी तरीके से निकला है, क्योंकि ये normal A four size paper है इसलिए ग्लॉसी लुक तो नहीं दिख रहा है, लेकिन कलर जो आप देख सकते हो बिल्कुल एग्जैक्टली वैसा ही निकला है। सिमिलरली जो ये वाला नोटबुक है इसका भी हम देख लेते हैं। तो जैसे आप देखो तो कलर जो प्रिंट आउट निकला है वो बिल्कुल अच्छी तरीके से निकला है, बस बस ग्लॉसी फिनिश जो है वो नहीं दिख रहा है क्योंकि ग्लॉसी पेपर मैंने यूज़ नहीं किया है। तो गाइज इसी तरह से आप H P two double three five ink advantage printer को इजीली रिफिल कर सकते हो। बस प्रोसेस को आप फॉलो कीजिए जो वीडियो में मैंने आपको बताया है। तो गाइज आज का वीडियो बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं इसी तरह के कुछ नए वीडियोस के साथ आपके सामने फिर आऊँगा। तब तक के लिए take care of yourself, bye bye.